Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं विशाल और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Android phone में iPhone 13 को कैसे इंस्टॉल करेंगे और जो फंक्शंस आपको iPhone में देखने को मिलते हैं जैसे कि नोटिफिकेशन पैनल हो गया, कंट्रोल सेंटर हो गया, ये सारी चीज़ें आपको अपने Android phone में देखने को मिलेगी और आप उसे यूज़ भी कर पाएंगे। तो चलिए गाइस, जानते हैं कि हम अपने Android phone में iPhone 13 को कैसे इंस्टॉल करेंगे। तो सबसे पहले गाइस आपको अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है आई लॉन्चर, ठीक है। यहाँ पे आई लॉन्चर सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारी एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगी और यहाँ पे आपको जो थर्ड नंबर पे देख रही है ना एप्लीकेशन फोन 13 लॉन्चर OS 15, ठीक है, आपको इसे इंस्टॉल करना है। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आप इसे इंस्टॉल पे क्लिक करके इंस्टॉल कर लेंगे, ठीक है। तो अभी हमारी एप्लीकेशन इंस्टॉल हो रही है, हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं यहाँ पे। तो गाइस ऑलमोस्ट हमारी एप्लीकेशन यहाँ पे इंस्टॉल हो चुकी है। तो गाइस हमारी एप्लीकेशन यहाँ पे इंस्टॉल हो चुकी है। अब आपको सिंपली ओपन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, ठीक है। तो गाइस बीच बीच में आपको कुछ ऐड देखने को मिलेगी, इन ऐड को आप क्लोज कर दीजिएगा। बीच बीच में आपको कोई ऐड देखने को मिलती है तो यहाँ पे क्लोज कर देंगे इसको हम, ठीक है। उसके बाद गाइस ये आपसे बोल रहे हैं यहाँ पे आपको अपना वॉलपेपर सेट करने के लिए, तो आप इनमें से कोई सा भी वॉलपेपर यहाँ पे सेट कर सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं इसको सेट कर लेता हूँ और यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे वाइल यूजिंग the app पे क्लिक करेंगे, अलाउ कर देंगे इसको और यहाँ पे ओके इनेबल now पे क्लिक कर देंगे। और उसके बाद गाइस यहाँ पे हम परमिशन देंगे, इसको स्क्रॉल करेंगे ऊपर और यहाँ पे हम देखेंगे लॉन्चर 13 कहाँ पे है, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे है फ़ोन 13 लॉन्चर, यहाँ से हम इसे अलाउ कर देंगे, ठीक है। उसके बाद ओके इनेबल now पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे फिर से हम इसे अलाउ कर देंगे और यहाँ पे भी अलाउ कर देंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको इसका फॉन्ट स्टाइल देखना है, iOS style आपको कौन सा लेना है, इन दोनों में से आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं इस पे रहने देता हूँ। अगर गाइस आपको ये नेविगेशन बार नहीं चाहिए तो आपको फुल स्क्रीन पे क्लिक करना है, उसके बाद जो नेविगेशन बार है वो हट जाएगा। अगर आपको चाहिए तो आप इसे अनचेक ही रहने देंगे, ठीक है। उसके बाद गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद ये एप्लीकेशन रनिंग होने लगेगी आपके फ़ोन में। तो गाइस कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे। और उसके बाद हम सेट एज डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे हम फ़ोन 13 लॉन्चर ऑलवेज कर देंगे, इस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पे ऑलवेज कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस है, आपको स्वाइप अप करना है, जैसे जैसे आपको ये बोलता है वैसे वैसे आपको करना है, ठीक है। ये यहाँ इंडिकेट कर रहा है, वहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो फ़ोन है वो पूरी तरीके से iPhone में बदल चुका है। यहाँ पे जो एप्लीकेशंस वगैरह आपको दिख रहे हैं वो पूरे iPhone की तरह है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा जो भी एप्लीकेशंस है जैसे कि iPhone में आपको देखने को मिलते हैं वैसा आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा, ठीक है।
देख सकते हैं गाइस, iphone का पूरा लुक आपके एंड्रॉयड फ़ोन में आपको देखने को मिलता है और आप इसे यूज़ भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको ऊपर का नोटिफिकेशन पैनल दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो नोटिफिकेशन पैनल है वो सेम iPhone की तरह है, आप इसे यूज़ भी कर सकते हैं। जैसे कि ब्राइटनेस आपको बढ़ानी है तो आप इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद ये परमिशन मांगेगा, इसे येस कर देंगे और यहाँ से अलाउ कर देंगे, ठीक है। उसके बाद आप इसके कंट्रोल सेंटर को यूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ से अपनी ब्राइटनेस भी बढ़ा सकते हैं, उसके बाद वॉल्यूम को भी अप डाउन कर सकते हैं, ब्राइटनेस को भी अप डाउन कर सकते हैं, ठीक है। बहुत आसानी से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे आपको एक छोटा सा कंट्रोल सेंटर देखने को मिलता है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपको कंट्रोल सेंटर देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ से भी इसे ओपन कर सकते हैं कंट्रोल सेंटर को और यहाँ से आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे जो आपका फ़ोन है वो पूरी तरीके से iPhone 13 में बदल चुका है और जैसे कि आपको iPhone 13 का लुक देखने को मिलता है वैसा आपको सेम आपके एंड्रॉयड फ़ोन में देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो इसका लुक है वो काफ़ी अमेजिंग हो चुका है और सारे फंक्शंस आपको यहाँ पे iPhone की तरह देखने को मिलते हैं। तो इस तरीके से गाइस आप अपने किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन में iPhone 13 को इंस्टॉल कर सकते हैं और उसे iPhone की तरह यूज़ कर सकते हैं। तो I hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक ख्याल रखिए अपना और अपनी फैमिली का। Thank you.